एक ही चीज दो लोगों को अलग अलग दिखाई दे सकती है। हाय, मैं हूँ RJ Animesh और आज की कहानी में एक्चुअली कुछ ऐसा ही है कि एक ही चीज दो लोगों को अलग अलग दिखाई दी। बात जरा पुरानी है, समझ लीजिए सेवेंटीज एटीज के दशक की, जब एक शू मेकिंग कंपनी ने अपने एक एग्जीक्यूटिव को एक नया एरिया एक्सप्लोर करने के लिए भेजा। वो एग्जीक्यूटिव वहाँ पर गया। वो थोड़ा सा ट्राइबल एरिया था। एग्जीक्यूटिव वहाँ पर पहुँचा तो उसने देखा कि लोगों की जीवन शैली एकदम अलग है। उनकी लाइफस्टाइल में नेचुरली रहना है। वो नंगे पाँव ही यहाँ वहाँ जंगलों में घूमते रहते हैं। उसने सारा ऑब्जर्वेशन किया, अपनी रिपोर्ट बनाई और उसमें लिखा कि यहाँ पर अभी तक किसी ने भी जूते ट्राई नहीं किए हैं। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई भी पॉसिबिलिटी है। I think it's a dead market. Company को निराशा हुई। उन्हें एरिया तो एक्सपेंड करना था। कुछ समय के बाद उन्होंने सोचा कि एक काम करते हैं, एक बार और एग्जीक्यूटिव भेज कर देखते हैं, शायद कुछ मिल जाए। उन्होंने एक दूसरे व्यक्ति को वहाँ पर भेजा। वो भी वहाँ पर पहुँचा। उसने भी वही सब कुछ देखा जो पहले वाला बंदा देख कर गया था। सारा ऑब्जर्वेशन करने के बाद इसने भी अपनी रिपोर्ट भेजी और रिपोर्ट में लिखा कि I think this is amazing place. यहाँ पर जितने भी लोग हैं किसी के पास भी जूते नहीं हैं। अगर हमने इनको जूते पहनने सिखा दिए तो ये बहुत सारी चोटों से भी बचेंगे और हमारे लिए एक बड़ा मार्केट भी बनेगा। दरअसल कोई चीज जब हमारे सामने आती है तो उसे देखने के दो नजरिए होते हैं। एक प्रॉब्लम की तरह देखना, दूसरा चैलेंज की तरह देखना। तो जरा सोचिएगा कि हम चीजों को कैसे देखते हैं, क्योंकि एक ही चीज को अलग-अलग लोगों के देखने के अलग-अलग मायने होते हैं। चलो आज कुछ अच्छा सुनते हैं।